इस चैनल पर जो भी वीडियोस बनाई जाती हैं वो एजुकेशनल पर्पस के लिए है। अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप अपने doctor से कंसल्ट करें। For more information consider our disclaimer.
नमस्कार दोस्तों, मैं राघव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल PHARMA GURU में। दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं ciprofloxacin 500 mg tablet के बारे में, और इसमें हम इसकी कंप्लीट डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, लाइक इसके यूजेस क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, इसका कंपोजिशन क्या होता है, क्या क्या कॉन्ट्रा इंडिकेशन है और किस किस कंडीशन में आपको इसे बिल्कुल नहीं यूज़ करना चाहिए और आपको कौन-कौन सा फूड अवॉइड करना चाहिए अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो। तो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखें फॉर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं ये Ciplox 500 mg tablet होती क्या है और इसका कंपोजिशन क्या होता है। दोस्तों इसके अंदर ciprofloxacin 500 mg composition के साथ यूज़ किया जाता है। ciprofloxacin मैं आपको बता दूं एक एंटीबायोटिक होती है जो कि second generation fluroquinolone का एक पार्ट होती है या फिर उसमें लाई करती है, जो कि सिंगली या फिर कॉम्बिनेशन में यूज़ की जाती है Bacterial infections को ट्रीट करने के लिए। तो हम यूजेस में बात करेंगे किस किस तरह के Bacterial infection में ये काम आती है। तो दोस्तों एक बार डिस्कस कर लेते हैं किस किस कंडीशन में आपको इसे यूज़ नहीं करना चाहिए। दोस्तों अगर आप इस सॉल्ट से, ciprofloxacin से एलर्जिक हैं तो आपको अपने doctor को पहले ही बता देना है, या फिर अगर आपको कोई ऑलरेडी कोई डिजीज़ है या फिर रह चुकी है तो उसके बारे में भी आपको अपने doctor से हमेशा पहले ही बता देना है, ताकि वो उस हिसाब से ही दवाई का चयन कर पाएँ, यूज़ कर सकें। तो चलिए दोस्तों अब एक बार नज़र डाल लेते हैं इसके क्या-क्या यूजेस हो सकते हैं या फिर doctor इसे किस-किस कंडीशन में यूज़ करते हैं। दोस्तों ये ईयर एंड आइज़ infection में सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली एंटीबायोटिक होती है। Bacterial infections को ट्रीट करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। यूटीआई infection में भी ये यूज़ की जाती है। यूटीआई बोले तो Urinary tract infection में भी इसको डॉक्टर्स यूज़ करते हैं। Lung infection में भी इसका प्रयोग किया जाता है, जैसे कि pneumonia हो गया हो या फिर Bronchitis हो गया हो तो भी डॉक्टर्स इसे यूज़ करते हैं। या दोस्तों आपको Sinus की दिक्कत है या फिर Skin, bone या फिर प्रोस्टेट से रिलेटेड कोई Bacterial infection है आपको, तो भी doctor इसको वाइडली यूज़ करते हैं। तो जैसा कि हमने डिटेल्ड में बात कर ली है किस किस कंडीशन में यूज़ होती है, बट डॉक्टर्स इसे और भी कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं अपनी एक्सपीरियंस के अनुसार। तो अब बात कर लेते हैं आपको कौन-कौन सा Food Avoid करना चाहिए अगर आप ये मेडिसिन ले रहे हैं तो। दोस्तों अगर आप ciprofloxacin tablet ले रहे हैं या फिर आपका ट्रीटमेंट चल रहा है तो आपको डेयरी प्रोडक्ट्स या फिर कैफ़ीन कंटेनिंग प्रोडक्ट्स को बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए, जैसे कि टी हो गया, कॉफ़ी हो गया, एनर्जी ड्रिंक्स हो गया, सॉफ्ट ड्रिंक्स हो गया जिसमें कोल्ड ड्रिंक होती हैं, कोका कोला हो गया, या फिर चॉकलेट है या फिर इनसे रिलेटेड जो अदर फूड हैं या फिर कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं उनको आपको बिल्कुल अवॉइड करना है अगर आपका ये ट्रीटमेंट चल रहा है तो। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसके क्या-क्या side effects हो सकते हैं। दोस्तों एज सच इसके नॉर्मल side effects हैं जो कि विजिबल नहीं होते हैं पेशेंट में, जैसे कि नोज़िया हो गया, डायरिया हो गया, वॉमिटिंग हो गया या फिर Skin पर रैशेज़ हो सकते हैं। अगर आपको ऐसा कुछ भी लगता है तो अपने doctor से तुरंत कंसल्ट करें ताकि उस मेडिसिन को बंद किया जा सके। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी कॉस्टिंग की। दोस्तों इसका चालीस रुपये का पत्ता आता है दस टैबलेट का, तो एक हिसाब से लगाएं तो चार रुपये पर टैबलेट ये आपको आसानी से कहीं भी मिल जाएगी। तो दोस्तों आशा करते हैं मैं आपका हर एक डाउट इस वीडियो में क्लियर कर पाया हूं, लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। आईडी आपको डिस्क्रिप्शन में स्क्रीन पर भी मिल जाएगी। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।